हे नमस्कार साथियों, बहुत बहुत करता हूं स्वागत आपको अपने चैनल educational point के ऊपर आने के लिए फ्रेंड्स। और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं हिंदी के बारे में। अब आप लोग सोचोगे सर हिंदी हिंदी तो Exam में नहीं आती है एंट्रेंस Exam की। तो फ्रेंड्स बता दूं कि अगर आप लोग यहाँ पर BA कर रहे हो तो यहाँ पर 10 नंबर जो होगी आपको पार्ट बी के अंदर में, देखो यहाँ पर मैं क्वेश्चन लेकर आया हूँ प्रीवियस ईयर का, तो पार्ट बी के अंदर में आपको जो 10 मार्क्स होगी वो आपको हो सकता है देगी, ठीक है। मैं कंफर्म नहीं बोल रहा हूँ कि Patna Women's College में पिछले बार आया था, तो हो सकता है 10 मार्क्स की आप लोग की हिंदी की प्रिपरेशन आप लोगों को करवानी पड़ेगी फ्रेंड्स। अगर आ जाएगी तो फिर 10 मार्क्स से आप पीछे हो जाओगे। तो दोस्तों आज के में हम बात करने वाले हैं कि कैसे क्वेश्चन आएंगे, उससे पहले प्रीवियस ईयर में कैसा क्वेश्चन पूछा था उसी बेसिस पर हमको तैयारी करनी पड़ेगी, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर सीरीज बाई सीरीज आपको होने की तैयारी हम लोगों को करनी पड़ेगी, सीरीज बाई सीरीज। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पर 4 से 5 क्लास मुझे लगता है इस क्वेश्चन के वैल्यू देखें कि 4 से 5 क्लास के अंदर में आप लोगों की काम यहाँ पर तमाम हो जाएगी हिंदी की। तो ये है दोस्तों ये पहली क्लास है और इसमें हम दोस्तों बात करने वाले हैं कुछ ऐसे शब्द के बारे में जो कि आप आगे वीडियो में देख ही लेंगे। लेकिन फ्रेंड्स आप लोग ये बात कैसे जानेंगे कि मेरी जो क्वेश्चन जब मैं आपको दूंगा, एंट्रेंस Exam दूंगा, उसमें कैसे क्वेश्चन आएंगे, आखिर आप ये बात आप कैसे जानेंगे कि मैं मेरे में हिंदी है या फिर नहीं है फ्रेंड्स। तो दोस्तों उसको चेक करने के लिए आपको लेकिन सिलेबस पढ़नी पड़ेगी कि सिलेबस में हिंदी दिया हुआ है तो फ्रेंड्स आप लोग को आएगा, अगर हिंदी नहीं दिया हुआ तो फ्रेंड्स आप लोग को हिंदी नहीं आएगा। दोस्तों इसीलिए मैंने Patna University के सिलेबस मैंने बना दी है। आप देखोगे यहाँ पर आई बटन पर क्लिक करो, आपको सिलेबस वाली वीडियो मिल जाएगी, जाकर कौन से सिलेबस के लिए कैसा कैसा इंटरेस्ट में कैसा कैसा क्वेश्चन पेपर आएगा फ्रेंड्स, ठीक है फ्रेंड्स। तो मैं शुरुआत करता हूँ यहाँ क्लास के ऊपर में, लेकिन उससे पहले दोस्तों चाहते हो यहाँ पर पूरी की पूरी क्लास करना तो आपको दोस्तों मेरी एक क्लास दो क्लास नहीं करनी पड़ेगी। अगर हिंदी शुरू किए हो फ्रेंड्स तो हिंदी की मेरी सभी क्लास कर जाओ। अगर आप लोग शुरू किए हो रीजनिंग तो फिर रीजनिंग की सभी क्लास यहाँ कंप्लीट करो दोस्तों। तो आपको मेरी सभी क्लास कहाँ मिलेगी फ्रेंड्स, तो आपको मेरे आपको चैनल पर आनी पड़ेगी और वो चैनल पर आकर जो मेरी जो प्लेलिस्ट है आपको फ्रेंड्स मैं दिखाया जाता हूँ प्लेलिस्ट की लिंक, ठीक है फ्रेंड्स। जो मेरी प्लेलिस्ट है आपको देखिए यहाँ Patna University प्लेलिस्ट है, इस पर क्लिक करो और इसके अंदर दोस्तों ढेर सारे यहाँ पर जो है मैंने वीडियो बना दी है क्लास की, तो आप ये वाला फिलहाल देख लेना। तो दोस्तों हम यहाँ बात कर लेते हैं सबसे पहले कि आप हिंदी क्लास के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर शुरुआत करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो पिछले साल जो क्वेश्चन आए थे हम देख लेते हैं Patna Women's College की, तो वो पहले हम समझते हैं यहाँ बेसिस तौर से क्या कैसा कैसा क्वेश्चन आपको Exam में आ सकती है, उसी टाइप्स का प्रिपरेशन मैं भी आपको करवाऊंगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ देखिए, तो पहले यहाँ पर क्वेश्चन पूछा था पिछले साल में कि कबीर किस काल के कवि है। यहाँ पर सेकेंड क्वेश्चन पूछी गई थी, देख लीजिए, जन्म शब्द का सही विलोम क्या है। अर्थात दोस्तों यहाँ पर जो है आप लोग को विलोम, ठीक है, विपर्यार्थक शब्द जो होती है और बोलते हैं अपोजिट वर्ड, वो आप लोग को यहाँ से क्वेश्चन आपको थोड़ी बहुत इराज कर सकती है। तो फ्रेंड्स वो आपको पढ़नी पड़ेगी। तो दोस्तों यहाँ पर जो है मेरी यहाँ पर आपको ऑब्जेक्टिव के ऊपर मैं एक क्लास यहाँ पर ला दूंगा फ्रेंड्स। उसका दोस्तों यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कबीर किस काल के कवि थे, तो ये तो सभी लोग जानते ही हैं, भक्ति काल के थे या रीति काल के थे। यहाँ दो ऑप्शन है, जो भी आंसर है तो वो आप समझ दोस्तों यहाँ पर समझते ही हैं, भक्ति काल के थे कवि।
तो हम ये बोल रहे हैं फ्रेंड्स कि यहाँ पर जो है लेखक से जुड़े जो कुछ क्वेश्चन हैं वो भी फ्रेंड्स आप लोग को Exam के लिए दे रही है। तो दोस्तों मैं ये क्या करूँगा फ्रेंड्स, इसके लिए भी मैं आपको एक क्वेश्चन जो है मैं एक क्लास ला दूंगा जिसके अंदर जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे लेखक जो आप बहुत ही इंपॉर्टेंट है उनके बारे में एक क्लास में ला दूंगा फ्रेंड्स। तो यहाँ दोस्तों मेरी हिंदी की दो क्लास ऑलरेडी हो चुकी है फ्रेंड्स। अब चलते यहाँ पर देख लीजिए कौशल्या किसकी माता थी। तो फ्रेंड्स ये तो फ्रेंड्स तो आप लोग जानते ही होंगे कि किसकी माता थी। भरत, आप लोग रामायण भी देखे होंगे तो आप ये कैसे ऐसा क्वेश्चन दोस्तों आप ला कर Exam से बाहर निकल जाओगे। तो ये क्वेश्चन के बारे में कोई भी क्लास आपको नहीं आएगी, ये दोस्तों आती है एक जनरल जीके के अंदर में। फ्रेंड्स अब आते हैं माता पिता में कौन सा समास है, अर्थात दोस्तों यहाँ पर समास से भी कुछ क्वेश्चन एराइज करता है फ्रेंड्स। इस यहाँ पर आपको एक क्लास हो गई समास की, तो यहाँ पर मेरी तीन क्लास अभी तक हो चुकी है। एक क्लास में मैं बताऊंगा आप लोग को फ्रेंड्स कि यहाँ पर कौन कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पर लेखक है। सेकेंड क्लास में बताऊंगा कि आपको क्या बोलते हैं उसको, पर्यायवाची या फिर विपरीतार्थक शब्द कैसे निकालते हैं वो वाली। और थर्ड क्लास में दोस्तों बताऊंगा माता इस समास के बारे में। फिर तो चलते हैं यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन में कबीर किसकी रचना, तो वो उसी के अंदर में दोस्तों आ जाती है। फिर दोस्तों यहाँ पर है सूर्य साहित्य का वर्ण विषय क्या था फ्रेंड्स, तो वो तो फ्रेंड्स आप उसी के अंदर में आ जाती है। मैं इसका एक मॉडल सेट ला दूंगा जिसके अंदर जितनी भी साहित्य होगी मैं आपको डाल मतलब डाल दूंगा फ्रेंड्स। वहीं देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन, फिर यहाँ पर फिर उसी तरह क्वेश्चन झांसी की रानी किसने लिखा, ठीक है फ्रेंड्स। फिर देखिए यहाँ पर प्रकृति के सुकुमार कवि कौन थे। फिर देखो यहाँ पर जो है आग का पर्यायवाची शब्द क्या है। आप देखो यहाँ पर पर्यायवाची है, यहाँ पर्यायवाची से भी कुछ यहाँ पर कुछ क्वेश्चन एराइज होते हैं फ्रेंड्स। तो ये आपको एक क्लास हो गई। फिर दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए जो किए हुए उपकार को मानता है ये वो क्या बोलते हैं फ्रेंड, अर्थात दोस्तों एक शब्द के लिए अनेक शब्द के लिए एक शब्द जो होती है उससे भी आपको कुछ क्वेश्चन एराइज कर सकती है, इसलिए मैं इसका भी एक क्लास आपको ला दूंगा फ्रेंड्स। कुल मिलाकर मैंने इसको काफ़ी मतलब काफ़ी गहरा से किया है विश्लेषण, जिसके अंदर से मुझे मतलब पता लगा कि इसमें चार से पाँच क्लास में ला दूंगा तो फ्रेंड्स आप लोग की यहाँ पर ये जो चीज़ है दस नंबर आप लोग की क्लियर हो जाएगी फ्रेंड्स। अब फ्रेंड्स यहाँ से बात आती है कि आप मेरी क्लास कैसे करो। देखो आज की जो क्लास कर रहे हो तो वो करो ही, लेकिन फ्रेंड्स मैं आपसे ये उम्मीद रखता हूँ कि जो मेरी आने वाली चार क्लास है उससे भी आप करो, क्योंकि चार क्लास के अंदर मैं आप जो है टेन नंबर मैं आपको पक्का यहाँ पर कर दूंगा, टेन मार्क्स मैं आपको पक्का कर दूंगा। तो आपको उम्मीद बनती है कि चार क्लास मेरी जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ से आते हैं हम पढ़ाई में भिड़ते हैं, ठीक दोस्तों। तो देखिए यहाँ पढ़ाई के लिए हम आते हैं सबसे पहले। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर कुछ मॉडल सेट बात कर लेते हैं जो कि अब प्रीवियस ईयर आया था, उसी टाइप से मैंने मॉडल सेट एक ले लिया है और उसी मॉडल सेट के अनुसार पहले आपको यहाँ पर टेन जो क्वेश्चन है, मतलब सिर्फ दस दस क्वेश्चन, ठीक है, बस आप लोग को जानने के समझने के लिए कि ऐसे क्वेश्चन आ भी सकते हैं, एराइज हो सकते हैं। तो पहले दोस्तों मैं टेन क्वेश्चन यहाँ बात कर लेता हूँ, उसके बाद धीरे धीरे चलूँगा। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पहली क्वेश्चन है कि बालकृष्ण भट्ट किस काल की रचनाकार है। बालकृष्ण भट्ट किस काल की रचनाकार है। आप देखिए आपके सामने ऑप्शन दिए हुए हैं आदिकाल, भक्ति काल, रीति काल और दोस्तों आधुनिक काल। आप फ्रेंड्स आप इसको कैसे लगाओगे, तो दोस्तों यहाँ पर जो है ऐसे क्वेश्चन Exam में आ सकते हैं। तो फ्रेंड्स फिलहाल जो इसका आंसर है वो डी है, ठीक है, आधुनिक काल। बालकृष्ण भट्ट जो है आपको आधुनिक काल के हैं। तो दोस्तों मैं यही काम करूंगा, पहले दोस्तों मैं पढ़ा दूंगा आप लोग को और हमेशा हर क्लास में आपको कम से कम पाँच मॉडल सेट में करवा दूंगा। इसमें दोस्तों आज की ये आपको एक मॉडल सेट है, फिर मैं धीरे धीरे आपको और भी क्वेश्चन मैं धीरे धीरे करवाते रहूँगा।
ठीक है। फिर देखो उसने कहा था किस वर्ष की रचना है, उसने कहा था ये जो बुक लिखी है वो किस वर्ष आई थी फ्रेंड्स, तो यहाँ पे इसका जो आंसर होगा वो आंसर टू का ए हो जाएगा, 1915 में, 1915 में आया था उसने कहा था। फिर दोस्तों यहाँ पर संपूर्ण क्रांति का नारा किसने दिया था? दोस्तों संपूर्ण क्रांति का नारा किसने दिया था? तो जयप्रकाश नारायण ने दिया था। फिर तो चलते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्धनारीश्वर, अर्धनारीश्वर किसकी रचना है? दिनकर जी की, कलकाती जी का, या मलयज या फिर मोहन राकेश जी का? तो फोर का दोस्तों जो आंसर हो जाएगा आपको ए निकल के आ जाएगा दिनकर जी का, ठीक है। तो अर्धनारीश्वर जो है आपको दिनकर जी का रचना है। फिर देखिए यहाँ पर देखिए दोस्तों, रोज कहानी की नायिका कौन है? रोज कहानी की नायिका कौन है? इसका आंसर दोस्तों ए हो जाएगा, ठीक है, मालती। मालती ने रोज कहानी की नायिका लिखा। फिर दोस्तों यहाँ पे एक क्वेश्चन देख लीजिए, एक लेख और एक पत्र के लेखक कौन है फ्रेंड्स? तो एक लेख और एक पत्र के लेखक हमारे भगत सिंह जी है, ठीक है। फिर दोस्तों यहाँ पर आता है इनमें से कौन सी रचना जगदीश चंद्र माथुर जी की है? दोस्तों यहाँ पर सेवन का जो होता है आंसर वो आ जाएगी बी नंबर, ठीक है, ओ सदा नीरा, ठीक है। फिर तो यहाँ पर आते हैं सिपाही की माँ के रचनाकार कौन है? सिपाही की माँ काफी फेमस यहाँ पर बुक है, तो इसका आंसर होता है दोस्तों मोहन प्रकाश जी है। जूठन क्या है दोस्तों? तो जूठन दोस्तों एक तरह का यहाँ पर जो है आत्मकथा है। फिर हंसते हुए मेरा अकेलापन किस विद्या की रचना है? तो हंसते हुए मेरा अकेलापन डायरी का रचना है, ठीक है, डायरी जी का। तो फ्रेंड्स आपने ये समझा यहाँ से जो आपको जो मैं बताया टेन टेन क्वेश्चन, सिर्फ टेन क्वेश्चन जिसमें आपको बताया, तो फ्रेंड्स इस तरह का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकती है। तो इसलिए मैं क्या करूँगा फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको पढ़ा दूंगा इस चैप्टर में आपको जो भी होगी पर्यायवाची, समास, ये सब पढ़ा दूंगा। उसके बाद दोस्तों संपूर्ण चैप्टर का मिक्स वाला जो होता है आपको मॉडल टाइप का, वो मैं आपको हर क्लास के बाद में एक एक मैं आपको करवा दिया करूँगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो मैं अभी भी बोलता हूं दोस्तों कि आपको जो है एक सीरीज बाई पढ़नी पड़ेगी, और सीरीज बाई पढ़ने के लिए सबसे पहले दोस्तों आप मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद घंटे वाले बेल में क्लिक तक आपको मेरी सभी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहेगी, तो घंटे वाले में क्लिक कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आप बिहार Patna University के प्लेलिस्ट में जाकर मेरी सभी क्लास सब कर सकते हैं बिल्कुल फ्री, ठीक है। तो दोस्तों अब आते हैं यहाँ पर पढ़ाई के लिए। दोस्तों आज के जो हम मैं पढ़ाने वाला हूँ हिंदी की यहाँ पर नंबर वन क्लास है, उसमें बताऊंगा दोस्तों पर्यायवाची के बारे में, ठीक है। देखो यहाँ पे एक क्वेश्चन यहाँ पे आ चुकी थी कि आग का पर्यायवाची कौन है। तो फ्रेंड्स आपको ये चिंता मत कीजिए, मैं कोई लंबा टाइम आप लोगों का नहीं लूँगा, मैं बस आपको इंपॉर्टेंट वीवीआई क्वेश्चन बता दूंगा, उसके बाद आपको यहाँ से आपको यहाँ पर इसके लाइव क्लास में खत्म कर दूंगा, ठीक है। तो देखो ऐसे क्वेश्चन आपको अगर एग्जाम में आएगी तो क्या करोगे, तो समझते हैं पहले पर्यायवाची होता क्या है। जो एकदम बिल्कुल हिंदी नहीं जानते हैं उनके लिए बात कर लेते हैं। देखिए हम समझते हैं यहाँ से फ्रेंड्स कि पर्यायवाची किसे कहते हैं। दोस्तों पर्यायवाची उसे बोलते हैं कि आप एक घर में सिंगल एक बंदा है, ठीक है, आपका नाम राहुल कुमार है, लेकिन दोस्तों बाहर में आपको सब जानता है रोशन कुमार के नाम से, और अंदर सब उसको आपको राहु या फिर रुल्ली या फिर कुछ इस टाइप का कहने का अर्थ है कि किसी एक आदमी का दो से तीन नाम हो सकता है या फिर नहीं हो सकता है, ठीक है। जैसे देखिए बोतल, किस कोई आदमी इसको बोतल कहता है, तो कोई आदमी इसको केन कहता है, या फिर कोई आदमी कुछ कहता है। मतलब एक ही चीज़ का जो दो से अधिक नाम होता है या फिर एक से अधिक नाम होता है वो उसे हम लोग पर्यायवाची बोलते हैं। पर्यायवाची कहने का अर्थ ही है कि एक ही चीज़ का बहुत ढेर सारे नाम। दोस्तों आप लोग कॉन्सेप्ट समझ गए क्या होता है पर्यायवाची। अब फ्रेंड्स मैं आपको जो हूँ यहाँ पर पीडीएफ के रूप में आपको कुल मिलाकर यहाँ पर 50 ऐसे क्वेश्चन जो कि पर्यायवाची सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको बस ज़्यादा नहीं करनी है। ये जो मैं 50 दे रहा हूँ उस 50 को रट लेनी, क्योंकि तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हार्ड नहीं पूछती है। दोस्तों आप कितना भी कहीं से भी कोई भी एग्जाम या फिर कोई भी क्वेश्चन उठा के ले आओ, ये 50 पर्यायवाची सबसे इंपॉर्टेंट है। इसी में से बार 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 घुमा घुमा के एग्जाम में आती है, ठीक है। इसी तो ये 50 जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं आपको दे रहा हूँ, जिसके तहत मैं बस आप लोग को क्या करनी है, सुबह शाम या फिर उठ कर कभी कभी आप लोग को बस एक बार रीडिंग दे देनी है। बस आप रीडिंग दे दोगे आपको एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आप यहाँ पर क्लिक बेट मतलब हो ही जाएगा आपसे। तो ये जो पर्यायवाची शब्द है फ्रेंड्स आप लोगों को पूरी अच्छी तरीके से पढ़ लेनी है, ठीक है। मैं आपको 50 दे रहा हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट जो कि एग्जाम में आती है, इससे बाहर आपको नहीं आएगी, तो आपको ये वाली पढ़ लेनी है, ठीक है। ये मैं 50 दे, दे दिया फ्रेंड्स। अब आते हैं दोस्तों ये पर्यायवाची शब्द में कैसे क्वेश्चन आएंगे। पहले मैं देखता हूँ, पहले दोस्तों आपको ये पीडीएफ जो है मेरे टेलीग्राम चैनल मिल जाएगी, नहीं तो दोस्तों आप अगर मेरे ग्रुप में जुड़े हुए हैं व्हाट्सअप ग्रुप में, व्हाट्सअप चाहते हो ग्रुप में जुड़ना तो उसके लिए कुछ नियम है, तो आप जाकर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस नियम पढ़ सकते हो और मेरे व्हाट्सअप ग्रुप में आ सकते हो, आपके लिए कोई भी रोक टोक नहीं है फ्रेंड्स, तो वहाँ भी मिल जाएगी। दोस्तों फायदा यहाँ पर ये होगा कि अगर आप लोग को मैं व्हाट्सअप पीडीएफ दूंगा तो मैं वहाँ पर आपको टिक आउट मतलब जो क्वेश्चन होगी उसका मैं टिक आउट कर दूंगा, लेकिन टेलीग्राम चैनल पर आपको टिक आउट नहीं मिलेगी, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ से आते हैं फ्रेंड्स, देख लीजिए, तो यहाँ पर ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आएगी। देखिए क्वेश्चन ऐसा आएगा कि बताइए शैलजा किसका पर्यायवाची है, तो वो है पार्वती जी का। आप तो जानते थे फ्रेंड्स, नहीं जानते थे, इसलिए मैं बोलता हूँ पहले आप ये पीडीएफ पढ़ लेना, उसके बाद ही आप जाओगे तो आपसे एक भी पर्यायवाची नहीं छूटेगी, बशर्ते दोस्तों आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। तो शैलजा किसका पर्यायवाची शब्द है, तो पार्वती जी का। पार्थ किसका पर्यायवाची है, अर्जुन का, युधिष्ठिर का, पर्वत का, श्री कृष्ण का। तो बताइए किसका पर्यायवाची पार्थ है, तो सबको पता दोस्तों अर्जुन है, ठीक है, अर्जुन। और दोस्तों अब आते हैं इनमें से कौन घोड़े का पर्यायवाची नहीं है, ठीक है। तो सबको पता है दोस्तों अश्व घोड़ों को ही बोलते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर दोस्तों होगा, बिना समय का बताता हूँ, गज। गज आता है हाथी का, इसलिए इसका आंसर गज हो जाएगा। इनमें से कौन सा शब्द जंगल का पर्यायवाची है, जंगल का पर्यायवाची है, तो इसका दोस्तों आंसर होता है कांतार, ठीक है, कांतार बोलते हैं, जंगल का दूसरा नाम है कांतार। फिर देखिए इनमें से आंख का पर्यायवाची कौन सा शब्द है, दोस्तों इनमें से जो आंख का पर्यायवाची शब्द है वो आपको दुर्ग है, ठीक है। दोस्तों अगर अभी भी आप समझ रहे हो कि बस पीडीएफ ले लूँगा, अपने पास रख लूँगा मोबाइल के अंदर में, तो फिर आपकी पढ़ाई नहीं होगी। आप लोगों को यहाँ पर जो मैं पीडीएफ दे रहा हूँ पचास मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वो आपको पढ़नी ही पड़ेगी। मैं जितना बता रहा हूँ वो काफ़ी आपके लिए नहीं है, वो पचास आपको याद कर लीजिए, वो काफ़ी आपके लिए हो जाएगी।
अब आते हैं तस्कर किस शब्द का पर्यायवाची है? तो चोर का। कृष्णा इनमें से किसका पर्यायवाची है? तो द्रौपदी का, ठीक है। फिर दोस्तों आते हैं यहाँ पर प्रपात किस शब्द का पर्यायवाची है? तो आपको झरना का। फिर आते हैं यहाँ पर भव शब्द किसका पर्यायवाची है? शंकर जी का। साहसिक शब्द किसका पर्यायवाची है? तो चोर का, ठीक है। फिर देख लीजिए इनमें से चंद्रमा का पर्यायवाची नहीं है, कौन? देवपागा। पुष्कर किसका शब्द का पर्यायवाची है? तो तालाब का। फिर आते हैं दोस्तों यहाँ पर पुष्कर किस शब्द का पर्यायवाची है? देखिए यहाँ ट्वेल्व नंबर में, तो अगर ट्वेल्व नंबर का आंसर तालाब हो जाएगा। फिर आते हैं यहाँ पर इनमें से घर का पर्यायवाची कौन सा शब्द है? निकेत। फिर देखिए रासब शब्द किसका पर्यायवाची है? तो गधा का। रसना शब्द किसका पर्यायवाची है? जीव का। फिर दोस्तों आते हैं इनमें से कौन सा शब्द यमुना का पर्यायवाची नहीं है? तो भागीरथी। इनमें से कौन सा शब्द गंगा का पर्यायवाची नहीं है? हसजा। फिर आते हैं यहाँ पर इनमें से कौन सा शब्द पताका का पर्यायवाची नहीं है? केतु। इनमें से कौन सा शब्द देवता का बोध नहीं कराता? ईश। फिर दोस्तों आते हैं इनमें से सेवक का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? तो अनुचूर, अनुचूर, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस तरह के क्वेश्चन जो है आप लोग एग्जाम में आ सकते हैं, पर्यायवाची से जुड़े कुछ एक से दो क्वेश्चन, तो आप ऐसे याद रखकर टिका रखकर इसको आप काफ़ी अच्छा से बना सकते हो फ्रेंड्स। तो दोस्तों बस आज की क्लास में इतना ही। अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी, मतलब कि अच्छी लगी, मतलब पसंद आया, फिर कुछ अच्छा लगा दोस्तों, तो अगर जो चाहते हैं पीयू के बारे में पढ़ना डिटेल्स अच्छा तरीके से, B A, B S C, B com, B S C, B B A चाहते हैं पढ़ना फ्रेंड्स, तो उनके सामने ये प्लीज़ ये वीडियो शेयर कर दीजिए ताकि उनको पढ़ाई अच्छे तरीके से हो जाए। और दोस्तों जो अगर आप यहाँ क्लास मेरी शुरू किए हो तो आप लोगों को बिल्कुल सीक्वेंस में पढ़नी पड़ेगी, तभी मेरी आपको वीडियो समझ में आएगी और एग्जाम में जाओगे तो दस में से आठ नौ आठ नौ आप लोग क्लिक बेट तभी हो पाएगी फ्रेंड, तो आप लोगों को करनी पड़ेगी। और दोस्तों अगर आज क्लास अच्छी लगी दोस्तों तो मुझे मोटिवेट करने के लिए, मुझे ऐसा लगा कि हाँ आप लोग को क्लास पसंद आ रही है, तो इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। कम से कम दोस्तों अच्छी खासी लाइक पहुँचाइए, तभी इसकी पार्ट टू में लाऊंगा। तो दोस्तों मैं रतन कुमार झा लेता हूँ विदा फ्रेंड्स। अगर चाहते हैं और सभी क्लास करना तो आप बिल्कुल कर सकते हैं, मेरे बिहार के मतलब Patna University के प्लेलिस्ट में जाकर बिल्कुल कर सकते हैं दोस्तों। विदा लेता हूँ। सब्सक्राइब चैनल मतलब सब्सक्राइब करना मत भूलना जो न्यू मेंबर है और पहली बार देख रहे हो तो गुड बाय, जय हिंद जय भारत।